हेलो डियर स्टूडेंट, मैं शुभम शेखर क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स में आपका स्वागत करता हूं। जिन छात्रों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे अनुरोध है हमारा कि हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो देखिए, जो हमारा लेक्चर चल रहा था दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, ठीक है ना। तो इस पर हमारे आ, हमारी जो प्रश्नावली एक्सरसाइज है तो वो है थ्री पॉइंट टू। इसमें हमारा जो मेथड था वो था प्रतिस्थापन विधि से हम x और y का वैल्यू निकालना सीख रहे थे और इस समय हमारे पास वेरिएबल्स हैं s और t के फॉर्म में। तो आपके क्वेश्चन का जो पहला क्वेश्चन है तो पहले क्वेश्चन का ये दूसरा क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन पहले ही अपलोड करा चुके हैं, जिन्होंने अभी तक वो नहीं देखा है तो वो डिस्क्रिप्शन में जाकर उस link, उसका link देख सकते हैं। अब देखिए जो ये दूसरा क्वेश्चन है तो इसमें s और t का वैल्यू हमें निकालना है, ठीक है ना। तो s का मान है s और t, equation s minus t is equal to three and s by three plus t by two is equal to six, ये दो इक्वेशन हैं हमारे पास, ठीक है। अब देखो आप चाहें तो इस इक्वेशन को ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, और आप चाहें तो इस इक्वेशन को थोड़ा चेंज करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट हुआ, आप चाहे तो दूसरी इक्वेशन को थोड़ा सा सही तरीके से लिख सकते हैं। देखिए इसका मल्टीप्लाई यहाँ, इसका मल्टीप्लाई यहाँ कर सकते हैं, तो ये बनेगा two S plus three T, ठीक है। अब देखिए इसका जो एल सी एम आएगा तो एल सी एम कितना आएगा, सिक्स आएगा, और सिक्स से मल्टीप्लाई ये होगा तो ये यहाँ से कितना आएगा, इक्वल टू थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये बना मेरा इक्वेशन नंबर सेकेंड। क्या बना, इक्वेशन नंबर सेकेंड बना। अब ये दो इक्वेशन बनी, यहाँ से आप चाहे तो इक्वेशन नंबर, चलो मैं यहाँ से लेता हूँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट को, ठीक है। तो देखो समीकरण नंबर एक को लेते हैं, तो यहाँ से लिखना पड़ेगा समीकरण नंबर एक से, ठीक है ना, समीकरण नंबर एक से। तो देखो जो समीकरण नंबर एक है तो वो हमारे पास है s minus t is equal to three, ठीक है। तो यहाँ से आप चाहे तो s का मान निकाल सकते हैं, आप चाहें तो t का मान भी निकाल सकते हैं। You are the dependent of in this variables s and t in this find of the value, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ से s का मान निकालता हूँ मैं, मैं निकालता हूँ यहाँ से s का मान, तो s का मान हो जाएगा थ्री प्लस टी, ठीक है ना। अब इसको इक्वेशन नंबर थर्ड मान लेता हूँ मैं, क्या मानना है, इक्वेशन नंबर थर्ड मानना है, ठीक है। अब इस समीकरण नंबर तीन का मान आप किसी भी आ, समीकरण नंबर दो में रखिए, ठीक है ना। समीकरण नंबर तीन का मान किस में रखना है, समीकरण नंबर दो में रखना है। तो समीकरण नंबर दो जो s होगा तो उस s की जगह पर थ्री प्लस टी रखना है। तो यहाँ से देखिए समीकरण नंबर टू है हमारे पास two S plus three T is equal to thirty six, ठीक है। S का वैल्यू कितना, थ्री प्लस टी है, तो यहाँ से रखिए इसको two into three plus T, ठीक है ना, और प्लस ये हो गया three T is equal to thirty six, इतना हो गया, ठीक है। अब देखिए इस चीज़ से इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम लोग यहाँ से, ठीक है ना। तो ये बनेगा यहाँ से कितना, ये बनेगा सिक्स प्लस टू टी, ठीक है, और is equal to two T plus three t is equal to thirty six, ये हुआ। अब देखिए यहाँ से कर लेते हैं इसको आगे सोल्व, ठीक है ना। अब देखिए ये तो सिक्स आगे जाएगा, इससे घटेगा, ठीक है, और ये टू टी और थ्री टी है, तो टू टी और थ्री टी हमारे पास कितना होगा, फाइव टी होगा, ठीक है ना। तो ये बना five t is equal to कितना बना हमारे पास, आगे कितना थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स हो गया। और ये सिक्स यहाँ से उठ करके आगे चला गया तो इसका साइन चेंज होगा, ठीक है, इसका साइन होगा माइनस सिक्स का, तो ये बनेगा five t is equal to thirty, ठीक है। अब यहाँ से टी का वैल्यू निकाल सकते हैं, इससे ये कैंसिल होगा, इसे कितनी बार, छः बार, पाँच का तीस होता है, ठीक है ना। तो टी बराबर होगा कितना, सिक्स, टी का वैल्यू आया हमारे पास सिक्स आया, ठीक है, टी का वैल्यू सिक्स आ गया। अब इस टी के मान को हम रख सकते हैं अपने समीकरण एक में भी रख सकते हैं, समीकरण नंबर दो में भी रख सकते हैं और समीकरण नंबर तीन में भी रख सकते हैं। तो चलो मैं समीकरण नंबर तीन में रखता हूँ टी का मान, ठीक है ना। तो टी का मान समीकरण नंबर तीन में रखने पर, तो समीकरण नंबर तीन है हमारे पास क्या, s is equal to three plus t, ये है। अब टी का वैल्यू कितना है, सिक्स है, ठीक है ना। तो यहाँ से एस का वैल्यू निकाल सकते हैं, एस का वैल्यू कितना निकलेगा, थ्री प्लस टी, टी यानी कि सिक्स, ठीक है। तो यानी कि एस का वैल्यू निकलेगा यहाँ से कितना, नाइन, कितना निकलेगा, नाइन, ठीक है। तो आपने देखा कि टी का वैल्यू निकल चुका है और एस का वैल्यू भी निकल चुका है, तो टी का मान निकला सिक्स और एस का वैल्यू निकला नाइन, ठीक है। तो ये था हमारे पास जो प्रतिस्थापन विधि है। तो इससे जो डायरेक्टली जो इक्वेशन दिया हुआ है, तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आपकी बुक्स में और भी सारे हो सकते हैं इनके अलावा।